लो जनाब, आपको एक बात की समझ लगी कि नंबर थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है और नंबर थ्योरी होती क्या है, लेकिन नंबर थ्योरी की एप्लीकेशंस क्या हैं रियल लाइफ में। आपने कभी सोचा है कि जब आप गूगल पे अपनी आईडी बना रहे होते हैं, फेसबुक पे अपनी आईडी बना रहे होते हैं, या आप अपने नंबर को यूज़ करके व्हाट्सएप की आईडी बना रहे होते हैं, उसके पीछे क्या सिनेरियो चल रहा है और क्यों आपका पासवर्ड सिर्फ आपका पासवर्ड है, किसी और का नहीं है? या जो आप नाम लिख रहे हैं वहाँ पे वो क्यों एक यूनिक नेम बन जाता है? या जब आप कोई पासवर्ड स्टोर करते हैं वो किस तरीके से क्रिप्टोग्राफ के अंदर आ जाता है? या ये जो क्रिप्टो करेंसी है ये किस बेस पे चल रही है? There are many terminologies inside mathematics जिसकी बेस पे आपको पता चलता है कि एआई सारी की सारी math पे बेस कर रही है। बड़े लेवल पे अगर math पे बेस कर रही है तो उसे artificialintelligence बोला जा रहा है। I know कि there is computer involve in that, लेकिन कंप्यूटर को अगर बैकग्राउंड में देखा जाए तो वो भी जीरो वन बाइनरी कोड्स के ऊपर चल रहा होता है। सो एट द एंड वो भी एक mathematics की टर्मिनोलॉजी को ही यूज़ करके आगे चल रहा है। But now I will tell you about the applications, या आप ये कह लें कि नंबर थ्योरी क्यों असेंशियल है जब आप किसी एक डेटा के बारे में बात कर रहे होते हैं। सो मैं यहाँ पे आपको एप्लीकेशंस बताने लगूँ, मैं की टर्मिनोलॉजीज लिखूंगा and then we will see कि हम ये जो पढ़ रहे हैं वो क्यों पढ़ रहे हैं। जो पाकिस्तान के अंदर या इंडिया के अंदर, I know I don't know about that, but Pakistan के अंदर जो एजुकेशन सिस्टम है बेसिकली, अ, बिगनर लेवल पे बच्चों को बताया नहीं जाता कि mathematics कहाँ पे यूज़ होनी है। सबसे पहली एप्लीकेशन नंबर थ्योरी की बात हो रही है, ओनली नंबर थ्योरी की for now, which is actually mathematics. आपकी जो क्रिप्टोग्राफी है, क्रिप्टोग्राफी, इसके अंदर नंबर थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। जहां पे दुनिया के अंदर डेटा इज न्यू ऑयल है, ठीक है, और डेटा को सिक्योर रखना भी हमारा उतना ही ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल, अगर गूगल के पास इस वक्त फॉर एग्जाम्पल 70 जीटा बाइट्स का डेटा है, जीटा बाइट्स क्या होते हैं, ten raise to power I think 73 something, but I am not sure, we will see that. But zettabyte आप यही समझ लें कि बहुत ही बड़ा नंबर, आप ये हिसाब लगा लें कि 70 के आगे ई थर्टीन अगर लगा दिया जाए, विच मीन्स 70 की पावर 73, समथिंग लाइक दैट। ओके, तो इतना अगर डेटा है, मैं जीटा बाइट नहीं इसको बोलता, मैं बोलता हूँ कि इतना डेटा है गूगल के पास, अगर वो सेव नहीं होगा, अगर गूगल उसे सेव नहीं कर सकता तो गूगल का कोई फ़ायदा है, कोई भी यूज़ कर लेगा। तो इस वजह से आपका डेटा स्टोर करना और उसको सेव रखना अपने पास, वो मॉडर्न क्रिप्टोग्राफी के एल्गोरिथम्स पे डिपेंड करता है। और क्रिप्टोग्राफी क्या है, वो बेसिकली नंबर्स की बेस पे बनी होती है, यानी कि आपकी सारी की सारी डेटा सिक्योरिटी के अंदर अगर मैं छोटी सी टर्म बोलूं कि अगर आपको डेटा को सिक्योर करना है You need to use algorithms जो क्रिप्टोग्राफी की बेस पे बने हुए हैं, यानी कि एनक्रिप्शन कर रहे हैं, चीज़ों को सेव रख रहे हैं बेस्ड ऑन द पैटर्न्स और बाकी चीज़ें, और उनको नंबर में डिटेल में आगे ट्रांसलेट करके यूटिलाइज कर रहे हैं if they want to do that. तो वो बेसिकली हमारे पास क्रिप्टोग्राफी नंबर थ्योरी के थ्रू चलती है। अब अगर आप mathematics को समझते हैं और आपको नंबर थ्योरी की समझ है, then actually you can help in building cyber security या रोबस्ट सिक्योरिटी पाइपलाइंस, यानी कि डेटा को बचाने के लिए फिर आप अच्छे वाली पाइपलाइन या अच्छे वाला सॉफ्टवेयर या अच्छे वाली एप्लीकेशन बना सकते हैं। सो, अगर आप इसमें और डिटेल में जाना चाहते हैं तो क्रिप्टोग्राफी के आप सर्च कीजिएगा, आपको समझ आ जाएगी। सेकंड चीज़, एक टर्मिनोलॉजी बोली जाती है बिग डेटा। मैं एक मिसाल देता हूँ, मेरे पास दस जीबी का डेटा है, मैं इसको एनालाइज करना चाहता हूं तो मुझे एक सिस्टम चाहिए जिसकी प्राइस है तीन लाख रुपया। मैं सिंपल एक एग्जांपल दे रहा हूं। इसको एनालाइज करने के लिए मुझे तीन लाख खर्चना पड़ेगा, ठीक है, to have the results in one month. मैं सिंपल सी बात कर रहा हूं। अगर मेरे पास डेटा तीस जीबी हो जाएगा तो मुझे जो चाहिए वो चाहिए दस लाख पीकेआर फॉर वन मंथ। अगर मेरा यही डेटा, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, आपको ज़रा गौर से समझिएगा, तीन सौ जीबी हो जाएगा तो मुझे इसके लिए तो एक करोड़ चाहिएगा, एक कलोल, समझ रहे हैं ना बात को। तो एक करोड़ रुपया जो मुझे चाहिए तीन सौ जीबी डेटा के लिए, उसको एनालाइज करने के लिए, इसका मतलब है कि जितना डेटा बड़ा होता जाता है, जितना डेटा बड़ा होता जाता है उतने आपको ज़्यादा रिसोर्सेज लगाने पड़ते हैं टू एनालाइज दैट डेटा। या आपको दूसरी एक टेक्नोलॉजी ये होती है कि आपको mathematics की बेसिक्स पता हो, यानी कि अगर आपको बेसिक्स ऑफ mathematics पता हैं, of math in machine learning algorithms, अगर आपको वो आती है, then what you can do, you can actually reduce this cost by optimizing algorithms. तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको मशीन लर्निंग के अंदर ऑप्टिमाइजेशन करनी है एल्गोरिथम्स के अंदर, तो आपकी नंबर थ्योरी वहां पे आपको हेल्प कर सकती है। से फॉर एग्जांपल ये दस जीबी सारे का सारा डेटा मुझे नहीं चाहिए, मैं सिर्फ इसके प्राइम नंबर्स देख लूँ डिफरेंट किस्म के, और इसमें कोई यूनिक चीज़ें निकाल लूँ, कोई ट्रेंड्स देख लूँ, कोई डिफरेंट और एल्गोरिथम्स को ऑप्टिमाइज करने के लिए चीज़ें निकाल लूँ, तो यही दस जीबी डेटा की बेस पे मैं कोई ऐसा छोटा डेटा डिसाइड कर सकता हूँ जिसकी बेस पे हम इन्फ्रेंस जनरेट कर सकते हैं to have this big data. Okay, तो ये हमारे पास नंबर थ्योरी के थ्रू काम होता है। अब पहला जो हमारे पास एप्लीकेशन थी वो थी क्रिप्टोग्राफी। मैं यहां पे साइड पे लिखता जाता हूं cryptography, and the second one is, जो हमारे पास सेकंड है एप्लीकेशन वो आ गई जनाब ऑप्टिमाइज्ड एल्गोरिथम्स। ये जो एल्गोरिथम्स लोग लिखते हैं ना, ये बेसिकली एक पैटर्न होता है। जैसे मैंने आपको कल बताया था 1 2 3 की बजाय अगर 1 3 5 लिखूंगा तो मुझे फ़ौरन समझ आ जानी कि ये ऑड नंबर्स हैं और ये सिंपल होल नंबर्स हैं हमारे पास, ठीक है। सो पैटर्न्स जो हैं वो बड़े मैटर करते हैं और पैटर्न्स ही आपके चीज़ों को ऑप्टिमाइज करने में हेल्प करते हैं। तो number theory comes in that one as well. Number 3 जो हमारे पास और भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डेटा की इंटीग्रिटी। इंटेग्रिटी। अब डेटा इंटेग्रिटी क्या है इसके बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू हम कर लेते हैं। वो ये है कि जनाब जब भी आप डेटा के बारे में बात करते हैं, आप कहते हैं कि जी डेटा बहुत आ गया है, हमारे पास इतना डेटा आ गया है, हम इसको कैसे मैनेज करें, तो डेटा इंटेग्रिटी वहाँ पे आती है। वो क्या चीज़ है अभी देखते हैं हम कि डेटा कितना डेटा है जी नंबर्स। बेसिक तो मैं आपको पहले ये बता दूं जो मैंने कल भी बताया था, नंबर्स एक्यूरेटली सेव होंगे तो वो किसी चीज़ को प्रेडिक्ट कर पाएंगे ना। मैं एक मिसाल देता हूँ, ये आपकी एक इमेज है, ठीक है, और इसके अंदर मैंने लिखा हुआ है 7, ठीक है, ये इमेज है, डिजिट नहीं है। आप एक तस्वीर बनाएं अगर इसकी, ये 7 लिखा हुआ है, ठीक है। अगर आप इसको, इस तस्वीर को छोटे-छोटे हिस्सों में तोड़ें ना, तो यूजुअली आपके पिक्सल्स कुछ इस तरीके से डिफाइन हो जाते हैं, ठीक है, और ये आपस में मिल के एक मैट्रिक्स बनाते हैं, समथिंग लाइक दिस। अब मेरे पास मैट्रिक्स बन रहा है 1 2 3 4 5 6, 6 इस साइड पे हैं, 1 2 3 4 5 6 7, 2 4 6 7, 7 इस साइड पे। तो मेरे पास सिक्स बाय सेवन का एक मैट्रिक्स बन रहा है। अगर मैं मैट्रिक्स देखूं कुछ इस तरीके से होगा, और इस मैट्रिक्स के अंदर वैल्यूज हैं, जहां पे कोई वैल्यू नहीं है वहां पे जीरो आ जाना है, समथिंग लाइक दिस, और जहां पे कोई वैल्यू होगी लाइक ये 7 वाले डब्बे में कुछ है तो वहां पे पॉइंट वन आ जाएगा। तो इस तरीके से आपकी तस्वीरें भी जो हैं वो बेसिकली एक डेटा के थ्रू स्टोर होती हैं आपके कंप्यूटर के अंदर। What if that data is not accurate, तो डेटा की इंटीग्रिटी खत्म हो जाएगी। यानी कि ये वाला डेटा अगर ख़राब हो जाए, नंबर थ्योरी जब हमारे यहाँ पे नाकाम हो जाए, तो ये 7 की बजाय कुछ ऐसे लिखा आ जाएगा डब्बे के अंदर, ठीक है। सो इस वजह से डेटा की इंटेग्रिटी एंड एक्यूरेसी बड़ी मैटर करती है। तो ये हम कैसे इंश्योर कर सकते हैं? नंबर थ्योरी के कॉन्सेप्ट्स को समझते हुए। So number theory is important for the accuracy of the data. और सेकंड चीज जो है बेसिक मैंने आपको बताई, that is for the Consistency, accurate number, consistent number और नंबर थ्योरी की जो बेसिक डिफरेंट किस्में हैं उनको हम देख के यहाँ पे चल सकते हैं। इसके बाद अगली जो चीज़ है, मैंने आपको तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दिए जहाँ पे ये ज़्यादा यूज़ होता है, और क्रिप्टोग्राफी होगी, ऑप्टिमाइज्ड एल्गोरिथम हो गए, डेटा इंटेग्रिटी होगी। इसके अलावा जो आगे वाली चीज़ है दैट इज़ नंबर फोर, अब इसको डील करते हैं और ये है जनाब आपका फीचर इंजीनियरिंग। फीचर इंजीनियरिंग क्या होती है और नंबर थ्योरी क्यों मैटर करती है, ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है, but I will try to reduce that concept into some small things. आपके पास कोई भी डेटा आ जाता है, मैं आपको भी मिसाल देता हूँ, ये डेटा के कॉलम्स हैं। मैं सबसे पहले आपसे पूछता हूँ कि सभी के नेम्स क्या हैं, आप नाम बता देते हैं। मैं कहता हूँ आपकी एज क्या है, आप एज बता देते हैं। मैं आपको कहता हूँ आपका वेट क्या है, आप अपना वेट बता देते हैं। मैं आपको कहता हूँ अपनी हाइट बताएं, आप अपनी हाइट बता देते हैं। मैं फिर आपसे पूछता हूँ कि आपने आज क्या खाया, वो आप बता देते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ कि आपका सिटी क्या है, वो आप बता देते हैं। तो ये मेरे पास कुछ डेटा कलेक्ट हो रहा है, ठीक है। अब फीचर इंजीनियरिंग ये है कि जब मैं मशीन लर्निंग या डिफरेंट किस्म के एआई बेस्ड टास्क अप्लाई कर रहा हूँ ना, तो मैं सारे के सारे कॉलम्स को ना अंदर लेके जाऊं, मैं इनमें से कुछ सिलेक्ट कर लूं और वो कुछ क्या हों, वो कुछ हमारे टोटल जो आइडिया है या जो भी एक्सपेरिमेंट हम करने जा रहे हैं उसके लिए इनफ हों। तो इसको बोलते हैं फीचर इंजीनियरिंग, यानी कि आप इनमें से कुछ जो हैं वो सिलेक्ट कर लें, कुछ कॉलम्स को सिलेक्ट कर लें। सेकंड जो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है फीचर इंजीनियरिंग के पास, आपको पता है कि एज के कॉलम के अंदर, एज के कॉलम के अंदर जो आपके पास चीज़ आएगी, अगर आपने सालों में पूछी है एज ईयर्स, तो आपके पास कोई लिखेगा दस साल, कोई बारह साल, कोई तेरह साल, कोई चौदह साल। अगर यहाँ पे दो सौ बीस आ गया तो नंबर थ्योरी आपको क्या बताती है कि इस सीक्वेंस में ये पैटर्न ब्रेक हो रहा है, आप इसको चेक करें, ये किसी ने गलत डेटा दिया है। इसी तरीके से जब आप वेट्स की बात कर रहे हैं तो नंबर थ्योरी बताती है कि वेट किसी का केजीज में अगर आपने पूछा है तो वो आपको अगर बताता है forty eight point three and here एक सौ बीस आ जाता है, एक सौ तीस आ जाता है, एक सौ चालीस आ जाता है, फिर एक हज़ार आ जाता है। इट्स नियरली इम्पॉसिबल कि किसी का एक हज़ार वेट हो। तो नंबर थ्योरी आपको बताती है कि यहाँ पे आपका डेटा गलत है, इनॉमली गलत है, क्योंकि पैटर्न नहीं बन रहा, पीछे से नंबर्स का पैटर्न नहीं बन रहा, and then you have to find out कि यहाँ पे क्या आना चाहिए, ठीक है। फिर हाइट में भी ऐसे ही है, किसी की छः फीट हाइट है, किसी की पाँच फीट है, किसी की पाँच फीट पाँच इंचीज़ है, किसी की तीन फीट भी हाइट है, अगर बच्चा यहाँ पे कोई पढ़ रहा है थ्री, थ्री फीट, अ, फाइव इंचीज़ भी हाइट है। लेकिन अगर कोई दस फीट लिखेगा, मैं फ़ौरन से कहूँगा कि ये, ये भाई तो बिल्कुल ही डिफरेंट है हमसे। तो नंबर थ्योरी हमें इसका आइडिया भी देती है। तो नंबर्स जहाँ जहाँ पे भी आपके डेटा में आते हैं वो डेटा को इंजीनियर करने में और डेटा को हैंडल करने में हमारी हेल्प करते हैं। से फॉर एग्जांपल अगर मैं इस पूरे डेटा को, ये फीट और इंचेस का डेटा है, सिर्फ इंचेस के डेटा में कन्वर्ट करना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, ये जो फीट है इनको 12 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है, तो ये नंबर्स मेरे पास डिफरेंट हो जाएंगे और उनके साथ यूनिट जो है वो डिफरेंट हो जाएगा। So this is how you can actually do these kind of, uh, major stuff inside feature engineering. तो हमारे पास चौथी एप्लीकेशन क्या है जनाब, फीचर इंजीनियरिंग, ठीक है। और आपको पता है अगर आप मेरे साथ हमारा 6 महीने का कोर्स कर रहे हैं तो हम ये वाली एप्लीकेशंस जो हैं इनको बड़ी गौर से देख चुके हैं ऑलरेडी और अच्छे से पढ़ भी रहे हैं। ख़ास तौर पे फीचर इंजीनियरिंग के ऊपर हमने अभी टाइम लगाना है, कुछ हमने टाइम लगाया ईडीए करते हुए बट अदरवाइज नहीं लगाया। सो ये चार मेजर पॉइंट हैं। इसके अलावा आपने चैट बॉक्स में मुझे बताना है कि आपको क्या लगता है कि कौन सी न्यू, अ, या बेनिफिट्स या प्रोज इसके क्या हैं। कुछ आपको इसके प्रोज और बेनिफिट्स भी मैं बताता हूँ कि नंबर थ्योरी पढ़ के आप क्या कर सकते हैं, कुछ आपने खुद से सर्च करने हैं।